हुआ ये दोस्तों, लॉर्ड बुद्धा के फोर बोन फ्रैगमेंट्स यानी लॉर्ड बुद्धा के कुछ अवशेष, आगे मैं आपको बताऊंगा अवशेष जिसको नाम दिया गया है Kapilvastu Relics. तो दोस्तों ये जो अवशेष हैं इनको अभी तक नेशनल म्यूजियम में रखा गया था। नाउ अब ये अवशेष सीधा थाईलैंड पहुंचाए गए हैं लगभग तीस साल बाद। अब थाईलैंड में यहाँ पर रखे गए हैं, थाईलैंड में किसी स्तूपा के पास में रखे जाएंगे, स्तूपा में रखे जाएंगे, जहाँ पर कह सकते हो जो बुद्धिज़्म में बिलीव करते हैं, बुद्धिज़्म को फॉलो करते हैं, उनके लिए ऑब्वियस सी बात है ये प्योर चीज़ है। अब बात यह है कि ये Kapilvastu Relics है क्या। Kapilvastu Relics दोस्तों वो रेलिक्स हैं, यानी कि लॉर्ड बुद्धा के अवशेष हैं ये। ये अवशेष कहाँ से निकाले गए थे? उत्तर प्रदेश के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट, वहां पर एक जगह है पिपराहवा, वहां से दोस्तों इन अवशेष को निकाला गया था। और ये जो यहाँ पर पूरा का पूरा एरिया है वो एक समय पर एंशिएंट कपिलवस्तु का हिस्सा हुआ करता था, समझ गए। इस वजह से जो नाम है वो वहीं से पड़ा हुआ है। अगर आप दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा इतिहास देखने की कोशिश करोगे तो लॉर्ड बुद्धा की मृत्यु हुई थी 483 बीसी में, और बुद्धिज्म उसके बाद धीरे धीरे खत्म हो रहा था उनकी डेथ के बाद। बुद्धिज्म की ज़्यादा कोई वैल्यू नज़र नहीं आ रही थी जब यहाँ पर लॉर्ड बुद्धा की डेथ हुई। बीच में आ जाते हैं एम्परर अशोक, ठीक है। तो लॉर्ड बुद्धा की डेथ के लगभग 200 साल बाद एम्परर अशोक जो थे, इन्होंने दोस्तों यहाँ पर बुद्धिज्म को एक्सेप्ट किया। वैसे कलिंगा वॉर के बाद में किया था ये 261 बीसी में, और उसके बाद इन्होंने बुद्धिज्म को प्रमोट किया बहुत ज़्यादा। इन्होंने अपना एक टास्क सेट कर लिया कि मैं बुद्धिज्म को आगे लेकर जाऊंगा। और अशोका को यहाँ पर क्या हुआ, बुद्धिज्म बुद्धा रेलिक्स जो बुद्धा के अवशेष थे दोस्तों वो मिले, और वो अवशेष उन्होंने क्या किए, आठ अलग अलग, मतलब आठ अलग अलग जो डिफरेंट एम्पायर में अवशेष मिले हुए थे वो यहाँ पर अशोका को मिल गए उसमें से। और जो पिपराहवा स्तूपा है वो दोस्तों उसमें से एक था, ठीक है। पिपराहवा स्तूपा बेसिकली स्तूपा के अंदर नीचे की साइड में इस तरीके के जो अवशेष है वो दबाए गए थे। अब ये बुद्धा के अवशेष थे क्या दोस्तों? यहाँ पर इस तरीके से आप देख पाओगे बुद्धा की, लॉर्ड बुद्धा की डेथ के बाद में उनको बरी कर दिया गया, ठीक है। अब जब उनको यहाँ पर दफनाया गया था तो उसके बाद यहाँ पर उन्हीं के रेलिक्स, उनके जो अवशेष थे यानी कि बाल, नाखून, टीथ, बोन्स, ये जो चीज़ें थी दोस्तों वो यहाँ पर लोगों के थ्रू ली गई। और लेने के बाद में आठ अलग अलग जो हमारे स्तूपास थे, आठ अलग अलग जो स्तूपा थे उनके नीचे यहाँ पर इनको बैरी कर दिया गया, उसके ऊपर स्तूपा बनाया गया। ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, बुद्धिज्म में एक बहुत प्योर चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है, बुद्धा के रेलिक्स। तो इस तरीके के कास्केट के अंदर में दोस्तों बुद्धा के जो रेलिक्स है वो रखे गए थे।
फिर अगर आप इतिहास देखोगे तो लगभग 80 की उम्र में जो हमारे बुद्धिस्ट बिलीफ्स हैं उनके अकॉर्डिंग बताया जाता है कि 80 की उम्र के आसपास जो बुद्धा थे उन्होंने सैल्वेशन को अचीव किया, मोक्ष की प्राप्ति हो गई इनको उत्तर प्रदेश के कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट में। और कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट में उस समय पर मल्लास रहा करते थे। फिर मल्लास ने यहाँ पर किया क्या, जब लॉर्ड बुद्धा की डेथ थी तो उसके बाद में यहाँ पर उनकी बॉडी को बैरीड कर दिया, उन्होंने वहीं पर दफना दिया था। ठीक है, एक यूनिवर्सल किंग की तरह पूरा का पूरा जो क्रियाक्रम है वो किया गया था। और बुद्धा के जितने भी रेलिक्स थे उसके बाद जैसे मैंने बोला उनके जो अवशेष थे वही जैसे बाल, दांत, हड्डियाँ, ये जो चीज़ें थी है ना, इनको अलग-अलग आठ शेयर में डिवाइड कर दिया गया। और आठ शेयर में डिवाइड करने के बाद अलग-अलग जगह के राजाओं को दे दिया गया। मगध के राजा को, वैशाली के, है ना, उसके अलावा कपिलवस्तु के साक्यास, इस तरीके से यहाँ पे अलग-अलग आठ जगह में बांट दिया गया। बांटने का पीछे का पर्पस क्या था? पर्पस ये था कि हम क्या करेंगे, उन पवित्र अवशेष के ऊपर स्तूप बनाएंगे, जो बुद्धिज्म में स्तूप होता है उसको यहाँ पर बनाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर बुद्धा के रेलिक्स का इस्तेमाल किया गया और जो स्तूप्स हैं वो यहाँ पर बनाए गए। और बोला जाता है यहाँ पर अशोक के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। अशोका ने यहाँ पर क्या किया, एक बहुत ही ज़्यादा कह सकते हो कि बड़े फॉलोवर बने ये बुद्धिज़्म के, और उन्होंने यहाँ पर जो ये आठ अलग-अलग स्तूप के लिए जो बुद्धा के रेलिक्स अलग-अलग जगह पर दिए गए थे, इनमें से इन आठ जगह में से जो सात जगह हैं दोस्तों, इन आठ जगह में से सात जगह में से इन्होंने सात जगह के जो रेलिक्स हैं वो इकट्ठे करने की कोशिश की है। और मेजर जगह से इन्होंने जो रेलिक्स थे बुद्धा के वो कलेक्ट कर लिए। और कलेक्ट करने के पीछे का रीज़न ये था कि ये उन्हीं रेलिक्स को, उन्हीं बुद्धा के जो अवशेष हैं उनको बहुत ज़्यादा फैलाना चाहते थे। इन्होंने चौरासी हज़ार जो स्तूप थे जो इनके थ्रू बनाए गए थे वहाँ पर उन रेलिक्स को रखा ताकि बुद्धिज़्म को और पॉपुलराइज किया जा सके, बुद्धिज़्म धर्म को और ज़्यादा स्प्रेड किया जा सके। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो वर्क है वो होता है। तो जो आठ स्तूप में जो ये दिया गया था, जिसमें मैंने आपको बताया बुद्धा के रेलिक्स को आठ स्तूपा के लिए दिया गया अलग अलग जगह पर, उसमें से सात स्तूपा के जो रेलिक्स है वो कलेक्ट करके इन्होंने अलग अलग चौरासी हज़ार स्तूपास के आसपास यहाँ पर बना दिया और अलग अलग जगह पर वहाँ पे रख दिया। और आठ में से इनमें से यानी कि अभी भी एक स्तूपा नेपाल वाला जो है वो बचा हुआ है, वहाँ पर अभी भी दोस्तों बुद्धा के ओरिजिनल जो रेलिक्स हैं वो प्रेजेंट हैं।